और इसको भी बोल सकते हैं प्रोग्रेसिव वेव। बुक में बहुत बड़ा, सभी कैसे थे, रेस्ट में थे, तो परमानेंटली सब रेस्ट में नहीं रहते। ये हमारा मान लो फ्लूइड है, मैंने उसको जोर से बजाया। So guys superposition of wave chapter number 6, और मैं आपको बताना चाहूंगा टोटल यहाँ हमारे 5 चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं। फिजिक्स 1 का जाके प्लेलिस्ट में देखो, अगर 5 चैप्टर भी आपने कंप्लीट कर दिया ना यार, बहुत अच्छा स्कोर करोगे। फिजिक्स 2 का भी, अ, 2 या 3 चैप्टर बचे हुए हैं और वहां भी पूरी चीजें कंप्लीट हो जाएगा। 100% फिजिक्स का सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। केमिस्ट्री का भी 2 ही 3 बचा और मैथ का भी कुछ बचा हुआ है, राहुल सर उसको फटाफट कंप्लीट कर देंगे। तो भाई यहाँ 100% हमने फ्रेश लेक्चर आपको दिया है, ऐसा नहीं पुराने लेक्चर उठा के दिए। तो भाई आपका भी हक बनता है कि फटाफट जितना हो सके वीडियो को शेयर करो, हमारे अंदर एक मोटिवेशन आएगा और मोटिवेशन आएगा तो सिलेबस कंप्लीट होते ही आपके लिए बहुत बड़ा धमाका होगा, आप सभी को पता होगा 10th में। तो भाई इस बार आपके लिए फ्रेश लेक्चर हमने दिया है। तो चलो स्टार्ट करते हैं superposition of waves. सबसे पहले हम देखेंगे वेव्स क्या होता है। तो अगर मैं आपको बताऊं, ये हमारा मान लो फ्लूइड है, मैंने उसको जोर से बजाया, ऐसा बजाया, तो मैंने जब, मैंने जब इसको अंदर एनर्जी दी तो अंदर के जो पार्टिकल, जब मैंने फूंक मारा तो अंदर के जो पार्टिकल्स है वो पार्टिकल ऑसिलेटरी मोशन अपने जगह पे ऐसे परफॉर्म करते हैं, ऐसे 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 परफॉर्म करते हैं। तो एक पार्टिकल आगे वाले को धक्का देता है, फिर वो भी परफॉर्म करता है, फिर वो पार्टिकल आगे वाले को धक्का देता है, वो भी परफॉर्म करता है। इस तरह से कंटिन्यूसली क्या होता है, एनर्जी ट्रैवल करता है, एनर्जी ट्रैवल करता है जहां तक मैं, मतलब जितने जोर से मैंने फूंक मारा और एनर्जी जहां तक ट्रैवल कर पा रहा है, क्योंकि एक पार्टिकल जब दूसरे को धक्का देता है तो कुछ एनर्जी लॉस होता है, फिर आगे वाला पार्टिकल आगे को धक्का देता है तो कुछ एनर्जी लॉस होता है। तो जहां तक वो एनर्जी ट्रैवल कर पाता है वहां तक वो पार्टिकल ऑसिलेटरी मोशन परफॉर्म करता है। और यही ऑसिलेटरी मोशन हमें कैसा दिखाई देता है, वेव बनता हुआ दिखाई देता है। फिर से बोल रहा हूं, पार्टिकल अपने पोजीशन को चेंज नहीं करता, अपने जगह पे ऑसिलेटरी मोशन परफॉर्म करता है। हाँ, जो एनर्जी होता है वो ट्रैवल होता है और जो एनर्जी ट्रैवल होता है वही हमें वेव के फॉर्म में दिखाई देता है। तो oscillatory disturbance travelling through a medium is called waves. Okay, जो ऑसिलेटरी डिस्टर्बेंस ट्रैवल कर रहा है, मतलब जो क्रिएट हो रहा है मीडियम के अंदर, वही क्या होता है, वेव्स होता है। अब वेव्स के अंदर गाइस प्रोग्रेसिव वेव और स्टेशनरी वेव दोनों हमें पढ़ना है। सबसे पहली बात तो हम प्रोग्रेसिव वेव पढ़ेंगे। प्रोग्रेसिव वेव होता क्या है, तो एकदम सिंपल सा है, the wave in a medium travel continuously, the waves in a medium travel continuously without any obstruction. Without मतलब किसी भी, किसी भी चीज का, मतलब किस रुकावट के बिना, किसी भी रुकावट के बिना जो वेव मीडियम के अंदर कंटिन्यूसली ट्रैवल कर रहा है वैसे वेव को प्रोग्रेसिव वेव बोलते हैं। देखो प्रोग्रेस नाम से पता चल रहा है, प्रोग्रेस होना, आगे कंटिन्यूसली ट्रैवल करना। The wave in a medium travel continuously without any obstruction, किसी ऑब्स्ट्रक्शन के बिना वो कंटिन्यूसली क्या हो रहा है, ट्रैवल कर रहा है। ऐसे वेव को हम क्या बोलते हैं, प्रोग्रेसिव। जैसे मैं बोल रहा हूँ कंटिन्यूसली क्या कर रहा है, ट्रैवल कर रहा है विदाउट एनी डिस्टर्बेंस, वो क्या कर रहा है, कंटिन्यूसली ट्रैवल कर रहा है एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक, इसको कोई लिमिटेशन नहीं दिया हुआ है, जहां जहां जगह मिले वहां कंटिन्यूसली वो क्या कर सकता है, ट्रैवल कर सकता है। और ऐसे वेव को हम क्या बोलते हैं, प्रोग्रेसिव वेव। अब गाइस आगे चलते हैं, प्रोग्रेसिव वेव के कुछ हमारा प्रॉपर्टीज है जो एग्जाम में पूछा जाता है, एक एक करके हम उसको देखने वाले हैं। सबसे पहली बात, each particle Each particle performing simple harmonic motion. हर पार्टिकल क्या परफॉर्म करता है, पहला यही सिंपल सा लाइन लिख सकते हो, each particle performing simple harmonic motion, या तो ईच पार्टिकल परफॉर्मिंग ऑसिलेशन, अपने जगह पे ही ऑसिलेटरी मोशन परफॉर्म करता है। Okay, to and fro motion, S H M पढ़ा था ना, वही है। तो each particle performing simple harmonic motion या तो ऑसिलेशन आप लिख सकते हो। तो पहला ये हो गया। दूसरा guys, all vibrating particle of the medium have same amplitude, periods and frequency. सही बात है, अगर मैं बात करूं एक मीडियम के अंदर, एक सेम मीडियम की बात कर रहा हूं, उसके अंदर जब पार्टिकल ट्रैवल कर रहा है तो सभी का, सभी का एम्पलीट्यूड क्या होने वाला है, सभी का ये मीन पोजीशन, सभी का एम्पलीट्यूड सेम होने वाला है, फ्रीक्वेंसी भी सेम लगने वाला है। जितना यहां तक पहुंचने के लिए, यहां तक पहुंचने के लिए जितना टाइम इसको लगेगा उतना ही टाइम इसको ही लगेगा, उतना टाइम इसको भी लगेगा। तो मतलब कहने का मतलब पार्टिकल्स के जितने उस मीडियम के अंदर जितने पार्टिकल्स होंगे सभी का, सभी के वेव का, वेव का एम्पलीट्यूड, पीरियड एंड फ्रीक्वेंसी क्या रहेगा, सेम रहेगा, बस फेज डिफरेंस, फेज अलग-अलग रहता है गाइस। ओके, डिफरेंस क्या रहता है किसका, बस फेज का डिफरेंस रहता है। तो एम्पलीट्यूड, पीरियड्स एंड फ्रीक्वेंसी क्या रहता है, सेम रहता है किसके अंदर, मीडियम, सेम मीडियम के अंदर जो वाइब्रेट कर रहा है जो पार्टिकल्स। क्लियर। अब अगला चलते हैं, no no particles remains permanently at rest. कोई भी पार्टिकल्स परमानेंटली रेस्ट में नहीं रहता। जैसे मान लो अभी मैंने फूंक मारा तो पहला पार्टिकल वाइब्रेट हुआ, उसने वेव क्रिएट किया, फिर उसने आगे वाले को किया, तो बाकी पहला वाला जो वाइब्रेट हो रहा था बाकी सभी पार्टिकल रेस्ट में थे, पर जैसे ही आगे वाले ने दूसरे को धक्का दिया तो वो मोशन में आ गया, पर उसके आगे वाले सभी कैसे थे, रेस्ट में थे। तो परमानेंटली सब रेस्ट में नहीं रहते, जैसे जैसे एनर्जी ट्रैवल करता रहता है तो एक एक पार्टिकल कैसा होता है, मोशन में आता है और बाकी किस में जाते हैं, रेस्ट में जाते हैं। तो इसीलिए यहाँ क्या लिखा हुआ है, no particle remains permanently at rest. मैंने फूंक मारा, पहला पार्टिकल ऑसिलेट हुआ, उसने धक्का दिया दूसरा, फिर दूसरा पार्टिकल क्या होने लगा, और वो दूसरा पार्टिकल क्या होने लगा, मोशन में आ गया, ऑसिलेटरी मोशन परफॉर्म कर रहा है, बाकी पार्टिकल कैसे, रेस्ट में। फिर दूसरा पार्टिकल तीसरों का धक्का दिया तो बाकी पार्टिकल किसमें, रेस्ट में, तो तीसरा पार्टिकल मोशन में आ गया। तो कहने का मतलब परमानेंटली सब रेस्ट में नहीं होते, परमानेंटली रेस्ट में नहीं होते। एक जब एनर्जी ट्रैवल करना स्टार्ट करता है तो कंटिन्यूसली एक पार्टिकल मोशन में आता है और बाकी सब किसमें रहते हैं, रेस्ट में रहते हैं। तो ये हमारा आगे, बस आपको इतना ही लिखना, no particle remains permanently at rest. इसके बाद guys, during the propagation of wave energy transferred along the waves. मैंने बताया, बताया ना, अभी बताया भाई कि जब प्रोपोगेशन, प्रोपोगेशन मतलब जब वेव ट्रैवल कर रहा है उस समय पार्टिकल ट्रैवल नहीं करता, पार्टिकल अपने जगह पे ऐसे ऐसे अपने जगह पे ही अपने मोहल्ले में ही क्या होता है, ऑसिलेटरी मोशन परफॉर्म करता है। क्या ट्रैवल करता है, एनर्जी, क्योंकि एनर्जी ट्रैवल करेगा तो ही तो वो जो मतलब एक एनर्जी दूसरे पार्टिकल को मिलेगा तो ऑसिलेटरी मोशन परफॉर्म करेगा, फिर दूसरी एनर्जी ये धक्का आगे वाले पार्टिकल को देगा तो मतलब एनर्जी ट्रांसफर किया तो वो भी क्या होगा, ऑसिलेटरी मोशन परफॉर्म करेगा, फिर वो पार्टिकल आगे वाले को धक्का देगा तो वो भी ऑसिलेटरी मोशन परफॉर्म करेगा। मतलब क्या हो रहा है गाइस, पूरे वेव्स के अंदर एनर्जी ट्रैवल कर रहा है, पार्टिकल ट्रैवल नहीं कर रहा है। ये आगे नीचे लिखा होगा there is no transfer of matter, मतलब पार्टिकल आगे नहीं जा रहा है।
अब आगे guys, the waves propagate through the medium with a certain velocity. This velocity depend upon the property of the medium. Simple सी बात है, मैं मेरे बोलने का तरीका अलग होगा, किसी और के बोलने का तरीका अलग होगा। तो भाई सिंपल सी बात यह है कि जो पार्टिकल है, मतलब जो हमने, मतलब मैंने फूक, फ्लूइड के अंदर फूक, फूक मारा तो उसके अंदर, उसके अंदर के पार्टिकल की वेलोसिटी अलग होगी, किसी और में फूक मारूंगा तो उसके अंदर के पार्टिकल की वेलोसिटी क्या होगी, अलग होगी। तो वेलोसिटी किस पे डिपेंड होती है, हमने कौन सा मीडियम यूज किया है, कौन सा मीडियम यूज किया उस पे डिपेंड करता है। This velocity depend upon the property of the medium, जिसके अंदर वेव, वेव ट्रेवल कर रहा है उस पे डिपेंड करता है। अब आगे अगला eighth, progressive wave are two types. पहला होता है ट्रांसवर्स वेव और दूसरा होता है लॉन्जिट्यूडनल वेव। ट्रांसवर्स वेव आप सभी को पता है, ऐसा आपने देखा होगा, जिसके अंदर हमने, हमने नाइन्थ स्टैंडर्ड के अंदर पढ़ा था। ये जो होता है होता है क्रस्ट और ये होता है हमारा trough, crest trough, crest trough, clear. अब लॉन्जिट्यूडनल वेव के अंदर क्या होता है, कंप्रेशन है रेयरफैक्शन। कंप्रेशन के बारे में बताऊं, नाम से पता चला कंप्रेस, कंप्रेस, ओके। ये देखो जो एकदम नजदीक नजदीक, एकदम नजदीक नजदीक रहते हैं वेव्स, ये क्या कंप्रेशन, और रेयरफैक्शन मतलब दूर दूर, तो इसको कंप्रेशन देन रेयरफैक्शन। ये किसके अंदर होता है, ये लॉन्जिट्यूडनल वेव के अंदर होता है। और ट्रांसवर्स वेव के अंदर क्या होता है, क्रस्ट एंड ट्रफ। तो ये आपको पता रहना चाहिए क्योंकि आगे जो चीजें करने वाले हैं उसमें ये चीजें आपको आना चाहिए। तो ट्रांसवर्स वेव कैसा होता है ध्यान से देख लो, और उसके अंदर क्या होता है, क्रस्ट एंड ट्रफ। और लॉन्जिट्यूडनल वेव के अंदर क्या होता है, कंप्रेशन और रेयरफैक्शन। इसके बाद गाइस अगला, हाँ नहीं ये हम कल देखेंगे क्योंकि superposition of वेव के बाद, सुपरपोजिशन के बाद हम एम्पलीट्यूड देखने वाले हैं जो superposition of wave से रिलेटेड है, इसीलिए कल ये बताऊंगा और इससे रिलेटेड उसका एम्पलीट्यूड करवाऊंगा। बट गाइस जहां तक मैंने करवाया प्लीज वो सभी चीजों को बहुत अच्छे से कर लो। मैंने प्रॉपर्टी करवाई, मैंने प्रॉपर्टी समझाई, प्रॉपर्टी के साथ प्रॉपर्टी के जो एट प्रॉपर्टी है उसको जैसा मैंने यहाँ लिखवाया, अगर ये आपको नोट्स चाहिए तो प्लीज कमेंट करना। प्रोग्रेसिव वेव का डेफिनेशन एकदम सिंपल तरीके से मैंने बताया, सिंपल तरीके से बताया। A waves continuously travel in a medium without any obstruction, और इसको भी बोल सकते हैं प्रोग्रेसिव वेव। बुक में बहुत बड़ा सा लिखा हुआ, मैंने जैसा बताया, अब इसको लिखे हुए पूरा मार्क्स मिलेगा गाइस, पूरा मार्क्स मिलेगा, एक भी कट होने वाला नहीं है। तो चलो चलते हैं नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। Thank you so much guys, जय हिंद दोस्तों।